हेलो दोस्तों, नमस्कार, गुड मॉर्निंग सभी माताओं भाई बहनों को मेरा प्यार भरा राम राम, यानी कि सरिता का। कैसे हो आप लोग? आशा है आप लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। हमारे न्यू ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। जितने साथी हमारे वीडियो को देख रहे हैं, ईश्वर से प्रार्थना है सारे साथी स्वस्थ रहें, मस्त रहें, अपने जीवन में यूं ही आगे बढ़ते रहें, तरक्की करते रहें। तो दोस्तों यहाँ पर सुबह का टाइम है और हम सब्जी छौंकने जा रहे थे, तभी बाबू ने कहा हमको कलर खेलना है और सभी बच्चे उधर खेल रहे थे, तो फिर इनको भी दे दिया है और ये चले गए हैं। और आज डेट है 27 मार्च और दिन है बुधवार। तो यहाँ पर सुबह बनने जा रही है आलू और मटर की सब्जी। तो मसाला हमने डाल दिया है और छौंक देते हैं। और दोस्तों वीडियो बहुत ही मस्त है, आप लोग फुल एंजॉय करिएगा। और पहले सुबह सुबह जो है फटाफट बना लेते हैं खाना और उसके बाद में है क्या करना है आगे चलते हैं। और उम्मीद करती हूँ आज का यह वीडियो आप लोगों को पसंद आएगा और यदि पसंद आ जाए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना। आप लोग लाइक करना भूल जाते हो कभी-कभी की वीडियो जो है बहुत ही डाउन जाती हैं, लाइक भी नहीं आते हैं, तो बहुत ही दुख होता है। आप लोग लाइक ज़रूर कर दिया करें। तो यहाँ पर जो है सब्ज़ी हमारी पक चुकी थी, उसके बाद में बनाने लग गए हैं रोटियां, तो सेंक लेते हैं रोटी फटाफट से। तो रोटियां हमारी बन चुकी थी और सभी लोगों ने खा पी भी लिया था। और जब खा पी रहे थे तभी जो है हमारी वीडियो अपलोड हो रही थी, इस वजह से हमने कोई वीडियो उस समय वीडियो नहीं शूट किया था। तो यहाँ पर जब वीडियो का सारा हमारा काम हो चुका था तो आ गए हैं बर्तन धुलने और अब इन्हें जो है फटाफट से धुल लेते हैं। और फिर जो है बाबू को भी नहलाना है, क्योंकि वो भी जो है काफ़ी ज़्यादा उन्होंने कलर खेला है। और सुबह हमने जो है ये देखिए आ चुके हैं यहाँ पर फिर से पानी भरने, और इनको काफ़ी हम मना कर रहे थे कि पानी वगैरह मत खेलो, लेकिन बच्चे जो है मानते कहाँ हैं।
तो बर्तन हमारे धुल चुके थे और जो है उसके बाद में कपड़े जब धुल रहे थे तो हमारी ननद जी लगती हैं गांव में, तो वही दीदी लोग आ गई थी, तो उन्होंने फिर से जो है कलर ये अमीर वगैरह हमारे लगा दिया है। और फिर हम जो है कपड़े लेकर के आ गए हैं, धुल गए थे हमारे। तो फेस पर ही लगा था, हमने मना कर दिया था क्योंकि हमारी तबीयत नहीं ठीक थी, तो हमने कहा ज़्यादा ना लगाना, दोबारा नहीं नहाएंगे हम। दोस्तों अभी उठ कर के आए हैं और जो है बहुत ज़्यादा सुबह खाना बर्तन सब कुछ कर लिया था। और फिर जो है उस दिन हमको होली वाले दिन, जिस दिन खाना वगैरह बना रहे थे, होली फाग वाले दिन, तो बहुत ही ज़्यादा जो है छींकें आने लगी थी। फिर तबीयत थोड़ी सी कल भी ख़राब थी और आज भी, तो कल का video हमारा शूट ही नहीं ज़्यादा हुआ था। और होली वाले दिन जो है कलर वगैरह खेला था तो बहुत ज़्यादा फुल मस्ती किया था, लेकिन कोई video बनाने वाला नहीं था। हम ही जहाँ पर थोड़ा बहुत शूट कर पा रहे थे वो आप लोगों के साथ शेयर किया है हमने। और जो है और उस दिन हमारी video में पता नहीं क्या हो गया था, तो कमेंट जो है ऑफ हो गया था। तो कई बहनों ने हमारी कहा कि कमेंट क्यों ऑफ है, तो पता नहीं क्यों हम छः सात बार हमने उसको जो है ऑन किया, लेकिन वो आ, अपने मन से जैसे देख रहे हैं किसी का कमेंट ही नहीं आया, फिर देख रहे हैं फिर उसको ऑन कर रहे हैं, फिर वो जो है अपने मन से ऑफ हो जा रहा था। तो पता नहीं क्या दिक्कत हो गई है। तो वही अभी उठ कर के आए हैं और अब चलते हैं थोड़े से पापड़ वगैरह भून लेते हैं, क्योंकि तीन बज गया है और पापड़ भूनेंगे क्योंकि शाम का टाइम फिर सभी लोगों का आने जाने का होगा, तो इसी वजह से चलते हैं थोड़े से ताज़े पापड़ भून लेते हैं, नहीं तो फिर शाम को खाना बनाने लगेंगे तो भून भी नहीं पाएंगे। तो बाबू को भी नहला दिया था और ये भी इनको तैयार कर दिया था, ये भी खेल रहे हैं अब। और साथ में जो कुछ हम करेंगे तो साथ ही हमारे लग जाते हैं, और भले इनको जो है लग जाए लेकिन जो है साथ ही साथ लगे लगे रहेंगे। और हम भूनने जा रहे थे पापड़, तो ये देखना अभी हमारे साथ ही कि मम्मा हम डालेंगे। और एक एक करके देखो हमने जैसे तेल डाला और इन्होंने तेल तभी गर्म ही नहीं हुआ था और इन्होंने जो है पापड़ डाल दिया था। और अब हम निकालते जा रहे हैं और एक हाथ से जो है ये डालते जा रहे हैं और हम जो है एक हाथ से फ़ोन पकड़े हुए हैं। तो पहले हमने आलू के पापड़ भून लिया है और दीदी ने भेजा था ये, और उसके बाद में जो है जो हमने चावल के जलेबी वगैरह जो बनाया था वही भून रहे हैं और पापड़ वगैरह भून लेंगे। तो ये जो जलेबी वगैरह बनाया था वो भी काफ़ी अच्छी फूली हैं और खाने में एकदम सॉफ्ट हैं। और तो बाबू डालते जा रहे हैं, हम फटाफट निकालते जा रहे हैं। और ये जो है पापड़ वही चावल वाले जो पापड़ थे और ये काफ़ी जो है ना ही बिल्कुल फटे हैं और एकदम सफ़ेद देखिए आप लोग देख सकते हैं। और सॉफ्ट भी बहुत होते हैं, एकदम मुलायम। तो यहाँ पर थोड़े हमने चावल के भूना है, थोड़े जो है आलू के और थोड़े से भून लेंगे चिप्स वगैरह। तो इतने भून के रख लिया है और बाबू परेशान हैं ये, और देखना अभी इनको हम पीछे करेंगे क्योंकि ते, तेल की कभी-कभी हल्का लगता है कि छिट्टी वगैरह ना पड़ जाएं, लेकिन ये मानते नहीं हैं। हम जैसे पीछे इनको करेंगे तो ये बार-बार कह रहे हैं नहीं हमको डालना है। और ये जो हमने आलू की चिप्स बनाया था वो भी एकदम सफ़ेद, ये देखिए। तो एक हमारी पाकिस्तान की सिस्टर ने कहा था कि दीदी जो आपने आलू की चिप्स बनाया है ये हमने एक बार बनाया था तो ये कड़वा रही थी, यानी इनका स्वाद अच्छा नहीं था, तो शायद आलू में कोई दिक्कत होगी इसी वजह से। आ, लेकिन ये बिल्कुल कड़वाती नहीं। और हमारे यहाँ तो आ, होली में इसी तरीके से बनाया जाता है और काफ़ी खाने में टेस्टी भी लगती हैं। तो सारे जितने पापड़ हमको भूनना था तो हमारे भून चुके हैं और उसके बाद में इनको जो है हल्का ठंडे भी हो गए हैं, तो इनको जो है पॉलीथीन में रख देंगे ताकि, क्योंकि ये बहुत जल्दी से इनमें इनमें नमी आ जाती है, तो इनको रख देंगे। तो पापड़ हमारे भून चुके थे, उसके बाद में आ गए हैं ये कंडे गड़ने के लिए, क्योंकि जगह खाली नहीं थी यहाँ पर, तो सारे कंडे हमको गड़ना था और इनको एक जगह इकट्ठा कर देंगे तो यहाँ पर जो है सूखते भी जाएंगे और जो है नए कंडे बनाते भी जाएंगे, क्योंकि इस बार हमारे यहाँ कंडे बहुत ही कम हैं और जो है जो सूखते जा रहे हैं उनको हम उतारते भी जा रहे हैं। और वो जो है हमने वीडियो आप लोगों के साथ नहीं शेयर किया है। और कंडे करने के बाद में चल दिए थे। चलो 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 नीचे चलो, धीरे धीरे मत रहो। चलो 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 हम आ रहे हैं। तो कंडे हमने कर दिया था, उसके बाद में जा रहे हैं खेत। तो यहाँ का जो है बहुत ही अच्छा व्यू था। फूल हमारे यहाँ गेंदा की खेती कई बार हमने बताया है, तो हमारे यहाँ ज़्यादातर गेंदा की ही खेती होती है। तो संध्या का टाइम है, सूर्य अस्त होने को बहुत ही प्यारा नज़ारा है यहाँ का। कंडे करने के बाद में आ गए हैं हम खेत और इधर जो है ये आ चुके थे, तो ये खेत आ रहे थे, तो फिर हमने कहा चलो हम भी चलते हैं।
तो बाबू भी आ गए हैं साथ हमारे और चलते हैं अभी आप लोगों को अपने खेत के gehun दिखाएंगे। अभी काटने वाले नहीं हुए हैं तो चलते हैं आप लोगों को दिखाते हैं। तो यहाँ पर ये है मकुइया का पौधा, तो इसमें आप लोगों के यहाँ इसको क्या कहते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो हमारे खेत में इस बार जो है गेंदे वगैरह नहीं है और उधर जो है दूसरे लोगों के खेत में गेंदे हैं, तो वो लोग जो है तोड़ के काफ़ी उन्होंने रखा है। अभी दूर से काफ़ी दूर है तो यहाँ से दिखाई नहीं देगा।
और हमारे यहाँ पिछली बार जो है लगाए गए थे तो उसी के जो है एक आधे पौधे जगे हुए हैं। तो ये बहुत ही अच्छा फूल गेंदा का खिला हुआ है, बहुत ही प्यारा लग रहा था। तो किसानों को खुशी तभी होती है अपनी लहलहाती फसल को देख करके। और ये हैं हमारे gehun, तो अभी जो है एक पानी संडे को लगा हुआ था, तो ये लोग दोनों लोग जब मम्मी नहीं थी आप लोगों से हमने बताया था। और यहाँ पर दो पड़ोसी हमारे खेत के गेंदे अपने तोड़ के रखे हुए हैं, तो वही पानी लग चुका है और शायद अभी थोड़ा सा हरे ज़्यादा दिख रहे हैं, तो शायद एक बार और पानी लगाया जाए। तो किसानों को खुशी तभी होती है अपनी फसल जब लहलहाती हुई देखते हैं और बहुत ही अच्छा लगता है। तो यहाँ का जो है नज़ारा बहुत ही अच्छा था। आप लोग जो है उम्मीद करती हूँ आप लोगों को आज का यह video पसंद आया होगा। और यहाँ पर हमारे gehun के यानी मेड़ पर जो है थे ये फूल, तो बहुत ही प्यारे लग रहे थे, तो हमने थोड़ी सी video शूट किया था, पर इनको हमको मालूम नहीं है इसे क्या कहते हैं और आप लोगों के यहाँ इसे क्या कहा जाता है, यदि पता हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। उसके बाद में चलते हैं घर। तो हमारे यहाँ जो है तरह तरह के फूल लगाए जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए हर तरह के आप लोगों को फूल दिखेंगे। तो हमने थोड़ी सी video शूट किया था रास्ते की, उसके बाद में आ गए हैं घर। तो ये जो है आए थे, तो इनसे हमने क्योंकि आज जो है बुधवार भी था तो मार्केट भी जाना था इनको, तो हमसे हमने इनसे मंगा लिया था। ब्लाउज़ हमारे जो है साड़ी में आलपिन जहाँ पर लगाते हैं तो वो बहुत जल्दी ही सूती ब्लाउज़ फट जाते हैं। तो यहाँ पर सब्ज़ी लेकर के आए हैं, कद्दू है, लौकी है और जो है सेम है, तो सेम अलग रख लेंगे। और इधर कपड़े ये देख रहे थे, एक एक मीटर हम थान में मंगाया था, तो ये सूती दो पीस मंगा लिए हैं, क्योंकि हम हम जो है हमेशा सूती ही पहनते हैं। आप लोगों ने हमें सारी वीडियो में देखा होगा और जो है कहीं जाते हैं तो थोड़ी बहुत देर के लिए जो है साड़ी के ब्लाउज़ पहन लेते हैं, लेकिन जो है पता नहीं क्यों हमको बहुत ज़्यादा चुभते हैं। तो हमेशा जो है हम सूती ही पहनते हैं। तो यहाँ पर उनको निकाल के रख लिया है और इनको बहुत जल्दी ही बनाएंगे क्योंकि हमारे सारे ब्लाउज़ डेली वाले फट चुके हैं। फिर जो है उसके बाद में सब्जियां वगैरह निकाल के खाना वगैरह भी बना लिया था, वो तो हमने गैस पर बनाया था। यहाँ पर जो है पुताई करने जा रहे हैं चौके की, तो पुताई कर लेते हैं। और उम्मीद करती हूँ आज का यह वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। यदि पसंद आया आ गया हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना, आप लोग लाइक करना भूल जाते हैं। और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर ज़रूर करना ताकि थोड़ा सा मेरा भी सपोर्ट हो सके। और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को आज का हमारा यह वीडियो कैसा लगा। और भगवान से हमारी यही प्रार्थना है आप लोग हमेशा खुश रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें।
तो दीजिए मुझे इजाज़त, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छे से व्लॉग के साथ। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखिएगा और हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार दोस्तों।